देश में 500 और 1000 रुपे के नोट बंद करने को लेकर सियास सतेज हो गई है नोट बंदी के फैसली पर दिल्ली की मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर निशाना साथ है केजिवाल ने कहा कि पीम ने अपने दोस्तों को पहले से आगहा कर दिया था इसलिए बीजीपी नेताउं ने अपने काले धन को पहले ही ठिकाने लगा दिया के जिवान ने आरोप लगाया कि नोट बंदी के नाम पर देश में बड़े घोटाले को अंजाम दिया गया पिछले तीन महिने में बैंकों में हजारो करोड रुपए जमा कराये गए बैंक में जमा कराये गई इतनी बड़ी रकम से शक पैदा होता है पिछली तिमाही से पहले बैंक जमा नेगिटिव में था उसमें कोई बड़ोतरी नहीं देखी गए लेकिन फिर यह अचानक से बढ़ गया ऐसे में सवाल उठता है कि ऐसा कैसे हुआ केजिवाल ने कहा कि यह जो अफरत अफरी मची है उससे किसी काले धन का पता नहीं चलने वाला बलकि इससे काले धन की बस जगहा बदल जाएगी केजिवाल ने कहा कि मोदी जी की काले धन के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक नहीं है मलकी चन्ता की गाड़ी कमाएं के खिलाफ उनकी बचत पर एक प्रहार है आपको बता दें कि कल बीज़पी अध्यक शमिच शाहा ने आमादमी पार्टी समेट कईवी पक्षिदलो पर निशाना साधा था जिसके बाद अब केज़वाल सामने आये और केंदर सरकार पर नोट बंदी के नाम पर घुटाले का गंभीर आरूप लगाया है देखते रहे एटी बिलाइव